नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। हमारा खास प्रोग्राम है Poorvottar Lok, जिसमें हम आपको जानकारी देते हैं नॉर्थ ईस्ट की खबरों के बारे में। सबसे पहले आपको बताते हैं मिजोरम की खबर के बारे में। बंगाल की खाड़ी के ऊपर कम दबाव का क्षेत्र और तेज हो गया है तथा रविवार शाम तक यहां पर भीषण चक्रवाती तूफान के रूप में बांग्लादेश और इससे सटे पश्चिम बंगाल के तटों से ये तूफान टकराएगा। मौसम विभाग ने इसकी जानकारी दे दी है। इस मानसून पूर्व मौसम में बंगाल की खाड़ी में यह पहला चक्रवात है। हिंद महासागर क्षेत्र में चक्रवात के नामकरण प्रणाली के अनुसार इस तूफान का नाम रेमल रख दिया गया है। मौसम विभाग की वैज्ञानिकों मोनिका शर्मा ने भी बताया है कि यह प्रणाली शुक्रवार को सुबह तक मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक दबाव क्षेत्र में केंद्रित हो जाएगी। यह शनिवार की सुबह एक चक्रवाती तूफान में बदल जाएगा और इससे तेज हो जाएगा। इसके बाद रविवार शाम तक एक गंभीर चक्रवाती तूफान का रूप लेकर बांग्लादेश निकटवर्ती पश्चिम बंगाल के तट पर पहुंचेगा। इसके अलावा आईएमडी ने कई सारे क्षेत्रों में भी बहुत ज़्यादा अलर्ट जारी कर दिया गया है, क्योंकि चक्रवात के कारण 102 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चल सकती है। मौसम कार्यालय ने 26-27 मई को पश्चिम बंगाल, उत्तर उड़ीसा, मिजोरम, Tripura और दक्षिण Manipur के लिए तटीय क्षेत्रों के लिए भारी वर्षा का भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। अब आपको बताते हैं कि Arunachal Pradesh में इस बार क्या कुछ घटित हुआ है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि पूर्वोत्तर राज्य के उभरते हुए क्रिकेट खिलाड़ियों की मदद के लिए भारतीय क्रिकेट बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने सोमवार को छह राज्यों में इंडोर क्रिकेट प्रशिक्षण अकादमी की आधारशिला रखी है। Indoor cricket academy Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland और Sikkim के खिलाड़ियों को सुविधा प्रदान करेगी। यह अकादमी शिलोंग, ईटानगर, कोहिमा, आइजोल, इम्फाल और गंगटोक में स्थित होगी। बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने अपने ट्विटर पर लिखा है कि पूर्वोत्तर में बीसीसीआई की आगामी अत्याधुनिक इंडोर प्रशिक्षण सुविधा की आधारशिला रखकर सम्मानित महसूस कर रहा हूं। इसके अलावा Arunachal Pradesh के चांगलांग जिले में फर्जी मतदाता पहचान पत्र बनाने को लेकर निर्वाचन अधिकारियों के कार्रवाई नहीं किए जाने के बाद एक महिला की शिकायत पर राज्य मानव अधिकार आयोग ने उनके खिलाफ संज्ञान लिया है। महिला ने पिछले साल जून में निर्वाचन आयोग में शिकायत दर्ज कराई थी।
महिला के आरोप हैं कि चंगलांग में जिला निर्वाचन अधिकारी और निर्वाचन पंजीकरण अधिकारी ने उस व्यक्ति के खिलाफ कार्यवाही नहीं की जिस पर धोखाधड़ी से फर्जी मतदाता पहचान पहचान पत्र जो है वो प्राप्त करने का आरोप लगाया गया था। अब आपको बताते हैं असम की खबरों के बारे में। असम सरकार दो साल पहले बेदखल अधिनियम के दौरान विस्थापित हुए छह सौ परिवारों को दरांग जिले में गोरुखुटी में उनके अस्थायी आवास से स्थानांतरित करने के लिए एक अभियान चला रही है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने मंगलवार को यह जानकारी दी है। प्रभावित परिवारों ने दावा किया है कि गोरुखुटी के दो स्थानों पर 620 घर पहले ही नष्ट हो चुके हैं और कार्यवाही अब भी जारी है। इसके अलावा असम की नगांव लोकसभा सीट के एक निर्दलीय उम्मीदवार को एक महिला के साथ कथित तौर पर बलात्कार करने और फिर से उसे ब्लैकमेल करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। पुलिस अधिकारी ने सोमवार को इसकी जानकारी दी थी। नगांव सीट पर 26 अप्रैल को मतदान हुआ था। अधिकारी ने बताया कि आरोपी अबू शर्मा को भी एक दिन पहले गिरफ्तार किया किए जाने के बाद रविवार को उसकी न्यायिक जो उसकी न्यायिक हिरासत है उसमें भेज दिया गया है। अब आपको लिए चलते हैं Tripura की ओर। Tripura सरकार बांग, बांग्लादेश के रास्ते ईंधन और आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति को मजबूत बनाने और व्यवस्था पर काम कर रही है। एक मंत्री ने इस बात की जानकारी दी है। परिवहन मंत्री सुशांत चौधरी ने कहा है कि Tripura में ईंधन और सामान लाने ले जाने के वैकल्पिक व्यवस्था होगी। असम के जतियांगा में एक मालगाड़ी के पटरी से उतरने के बाद Tripura को गंभीर ईंधन संकट का सामना करना पड़ रहा था। असम अगरतला राजमार्ग और पड़ोसी राज्य को जोड़ने वाले रेल लिंक पर मानसून के दौरान भूस्खलन के वजह से यातायात पूरी तरह से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गया था, जिसकी वजह से ईंधन संकट Tripura में हुआ था। अब इसका सॉल्यूशन निकाला जा रहा है। अब आपको बताते हैं Meghalaya की खबरों के बारे में। सिनेमा के नाम पर Meghalaya में केवल अभी तक दो ही सिनेमा घर हैं, लेकिन इस छोटे से राज्य के गारो की लघु फिल्म रिम डोंगिंटा ने फ्रांस में इतिहास रच दिया है। फिल्म निदेशक डोमिनिक संगमा की फिल्म रिम डोंगिंटा यानी कि रप्चर फ्रांस के 33 शहरों और 36 सिनेमा घर में रिलीज हुई है, जिसमें पेरिस के तीन और नीस में एक सिनेमाघर शामिल किया गया है। फिल्म दमदार प्रदर्शन भी कर रही है और उसको रिलीज हुए कम से कम दो सप्ताह भी हो चुके हैं। तो ये थी नॉर्थ ईस्ट की इस बार अहम खबरें। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।